So guys, Khatrugila Decision 14 के episode number 10 का second stunt एक horse riding stunt था मगर इसमें contestants को horse पे riding नहीं करनी थी बलकि horse उनको drag करेंगे Stunt कुछ ऐसा था कि contestants को horse के पीछे भांदिया जाएगा और फिर horse उनको drag करके 3 lap complete करेंगे और इन 3 lap में contestants को cones को गिराना था एक stick की मदद से और फिर ये stunt सबसे पहले perform करती है सुमोना और सुमोना तीनो lap में सिर्फ दो ही cones को गिरा पाती है क्योंकि उसके पहले lap में stick गिर जाती है जिसके बाद फिर वो stick को दुबारा नहीं उटा पाती और फिर बारी आती है आशिश की आशिश stick को काफी मजबूती से hold करकर रखता है मगर वो भी सुमोना के जैसे यहां से वाँ हिलता रेता है और खुद को stable नहीं कर पाता जिसके वज़े से वो सिर्फ तीनों lap के अंदर दो ही cones को गिरा पाता है मगर एस स्टंट में सबस्यादा मज़ा आता है क्रिश्णा की बारी पर क्रिश्णा काफी stable रहती है जब horse उसको drag करता है और फिर क्रिश्णा stick की मदद से 6 phone को गिरा देती है जिसके बाद फिर रिजल्ट को जैसा आता है कि क्रिश्णा सेफ हो जाती है और अब elimination stunt तीन लोग परफॉर्म करेंगे जोकी है शालिन, सुमोना और आशिश अब देखने ये होगा कि इन तीनों में से कौन होता है कात्रोग गिलारी सेजन 14 से आउट आपको क्या लगता है हमें कमेंटर के जुरू बता है